Hello everyone, how are you all? I hope you all are safe at your place. Welcome to the channel Physics Junction by T K Khural, जहां पर आपको फिजिक्स के टॉपिक्स बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से कराए जाते हैं। साथ ही आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं ताकि आपको टॉपिक से रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी ना रहे। हमारा जो आज का टॉपिक होगा वो होगा experimental verification of Newton's law of cooling. अपनी प्रीवियस वीडियो में हमने Newton's law of cooling study किया था, उसी की ही आज हम वेरिफिकेशन करने जा रहे हैं with the help of this setup. इस कंप्लीट सेटअप को हम स्टडी करेंगे कि इसके अंदर ऐसी क्या फंक्शनिंग हो रही है, क्या हो रहा है जिसकी वजह से हमारे पास न्यूटन्स लॉ की वेरिफिकेशन के बारे में पता चलेगा। सो स्टार्ट करते हैं इस सेटअप की पूरी स्टडी। हम यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, एक पूरा का पूरा सेटअप है, ठीक है। इस सेटअप के अंदर हमारे पास सबसे पहले क्या है, एक डबल वॉल्ड वेसल है। ये है हमारे पास कंप्लीट वेसल, ठीक है, जिसकी दो वॉल्स हैं, एक ये वाली वॉल, एक ये वाली, एक इनर साइड पे है, एक आउटर पे है। इस वॉल को हमने क्या डिनोट किया है, वी से डिनोट किया है। और इस पूरे के पूरे वेसल के अंदर हमने लिक्विड को फिल किया है, जो कि क्या है हमारे पास रूम टेम्परेचर पे है। लिक्विड क्या है हमारे पास यहाँ पे, वाटर। हमने क्या किया है, इस डबल वॉल्ड वेसल के अंदर वाटर को फिल किया है और वो जो वाटर है हमारा रूम टेम्परेचर पे है। उस वाटर का जो टेम्परेचर हम नोट कर रहे हैं with the help of this thermometer T naught, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, हमने इस जो डबल वॉल्ड वेसल है उसको कवर किया है with the help of this insulating lid, ठीक है। हमने इस डबल वॉल्ड वेसल को कवर अप किया है, इसके इसको कंप्लीट कवर किया है with the help of insulating lid, जिसको कि हमने डिनोट किया है एल के साथ। इंसुलेटिंग हमने इसलिए आ, मतलब लिया है ताकि हमारे पास हीट का ट्रांसफर ना हो सके। इंसुलेटिंग का मतलब होता है नॉन कंडक्टिंग। Then हमने क्या किया कि इन जो ये हमारे पास डबल वॉल्ड वेसल है इसके साथ हमने एक कैलोरीमीटर को सस्पेंड किया है, ठीक है। इस डबल वॉल्ड वेसल के साथ हमने एक कैलोरीमीटर को सस्पेंड किया है। ये जो कैलोरीमीटर है ये कॉपर का बना हुआ है और हमने इसकी जो आउटर सरफेस है इसको डार्क दिखाना है, इसको हमने डार्क करना है। तो डार्क करने के लिए हमें क्या किया, इसको इसको ब्लैक कलर से पेंट कर दिया है ताकि हम इसको क्या कर सके, डार्क दिखा सकें। Then हमने क्या किया, इस जो कैलोरीमीटर है उसके अंदर हमने वाटर को फिल करना है, ठीक है। यहाँ पे हम जो वाटर फिल करेंगे इस कैलोरीमीटर के अंदर वो कितना होगा, two third of this of the volume of calorimeter. इस कैलोरीमीटर की वॉल्यूम का टू थर्ड हमने फिल करना है इसके अंदर वाटर। Then हमने क्या किया कि यहाँ पे हमारे पास जो कैलोरीमीटर है उसको हमने कवर्ड किया है विद the insulating cork. ये है हमारे पास एक इंसुलेटिंग कॉर्क। यहाँ पे ये जो कॉर्क हमने यूज की है ये कॉर्क हमारे पास ऐसी होनी चाहिए जिसके पास की दो होल्स हो, ठीक है। इस कॉर्क के पास दो होल्स होने चाहिए, जिसमें से एक होल के अंदर तो हमने ये थर्मामीटर लगाया है जिसको कि हमने टी से डिनोट किया है। Then हमारे पास जो सेकंड है हमारे पास होल, उसके अंदर हमने एक स्टरर लगाया है ताकि हम क्या कर सकें, जो इसके अंदर लिक्विड है, वाटर है, उसको मिक्सअप कर सकें। ठीक है, एक बार मैं दोबारा बता रही हूँ, ये जो कैलोरीमीटर है कॉर्क का बना, सॉरी, ये जो कैलोरीमीटर हमने यूज किया है वो कॉपर मटेरियल से बना हुआ है। इसकी आउटर सरफेस को हमने डार्क करने के लिए ब्लैक कलर से पेंट किया है। देन हमने क्या किया है, इस कैलोरीमीटर को कर, कवर किया है with the help of insulating cork. और इस कॉर्क के पास दो होल्स होने चाहिए, जिसके एक होल के अंदर तो हम थर्मामीटर लगाएंगे जिसको कि हमने टी से डिनोट किया है, और सेकेंड होल के अंदर हम एक स्टरर लगाएंगे ताकि हम इसके अंदर जो वाटर है, लिक्विड है, उसको क्या कर सके, स्टर कर सके, उसको हिला सके, मिक्स कर सके। ठीक है, देन हमारे पास वर्किंग क्या होगी, यहाँ पे हमने ये हमारे पास पूरा कंप्लीट सेटअप था और इस जो वाटर है उसका टेम्परेचर हम नोट करेंगे with the help of this thermometer T. इस कैलोरीमीटर के अंदर जो हमने वाटर फिल किया है उस वाटर का जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री सी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। जो मैक्सिमम हॉटनेस है the liquid in this calorimeter वो कितना होना चाहिए, 40 डिग्री सी। इस 40 डिग्री सी से ज्यादा हमारे पास टेम्परेचर नहीं होना चाहिए। और हमने क्या करना है, यहाँ पे जो ये 40 डिग्री सी टेम्परेचर है इस लिक्विड का, उसको हमने मेजर करना है with the help of thermometer T. Then हमने क्या किया, हमने जो हमारे पास वाटर है, हॉट वाटर जो कि हमने इस कैलोरीमीटर के अंदर फिल किया हुआ है, उसको हमने नोट डाउन करना है कि उसका टेम्परेचर कितना है। उसका टेम्परेचर हम कौन से थर्मामीटर की हेल्प से नोट करेंगे, इस टी टेम्परेचर जो टी थर्मामीटर है इसकी हेल्प से हम इसको नोट करेंगे। सिमिलरली हमने सराउंडिंग्स वाला जो टेम्परेचर है, सराउंडिंग्स वाले लिक्विड का टेम्परेचर नोट करना है with the help of thermometer T note. Then हमने क्या करना है, स्टॉप वॉच को स्टार्ट करना है और हमने जो टेम्परेचर है हॉट वाटर का वो रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर देना है। और हमने वो रिकॉर्ड कैसे करना है, हर दो मिनट के बाद। ठीक है, हर दो मिनट के बाद हमने देखना है कि हमारे पास जो टेम्परेचर है वो कितना आ रहा है हॉट वाटर का। देन हमने क्या करना है, दो दो मिनट के टाइम इंटरवल के बीच में जो टेम्परेचर है वो नोट करते जाना है और जो भी हमारे पास टेम्परेचर डिफरेंस आएगा, टेम्परेचर डिफरेंस हमारे पास किसका होगा, इस टी का, इस टी थर्मामीटर के और इस टी नोट थर्मामीटर के अलोंग जो भी हमारे पास टेम्परेचर डिफरेंस आएगा, हमने क्या करना है उसको नोट करके एक हमने टेबल बनाना है। टेबल किसके साथ बनेगा, टेम्परेचर डिफरेंस का विद टाइम, क्योंकि हमने दो मिनट का टाइम इंटरवल लिया है। और हमने क्या करना है, उन दोनों के बीच में एक ग्राफ प्लॉट करना है। हमें एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी और जो स्लोप बनेगा उसमें वो नेगेटिव स्लोप बनेगा। हमें इस तरह से कुछ ग्राफ मिलेगा log E T minus T naught और temperature T, sorry timing T के बीच में। ये जो log E T minus T, T naught है, लॉग ई हमारे पास, अगर आप पिछला वीडियो देखते हैं तो वहां पे आपको क्लियर हो जाएगा जब हमने इसका इंटीग्रेशन किया था, तब हमें लॉग ई मिला था। तो जब हम ये ग्राफ प्लॉट करते हैं तो हमें क्या मिलती है, एक स्ट्रेट लाइन मिलती है। और ये जो स्ट्रेट लाइन है इसका जो हमें स्लोप मिलेगा वो क्या होगा, नेगेटिव स्लोप होगा। तो यहाँ से हमारे पास जो Newton's लॉ है, जो कूलिंग हमने जो Newton's लॉ ऑफ कूलिंग है वो वेरीफाई हो जाता है। एक बार मैं दोबारा ब्रीफली आपको बता देती हूँ। हमारे पास ये कंप्लीट सेटअप है, इसके थ्रू हमने क्या बताना है कि हमारे पास जो Newton's लॉ ऑफ कूलिंग है वो वेरीफाई होता है या नहीं होता है। यहाँ पर हमें एक डबल वॉल्ड वेसल दिया हुआ है। इस वेसल के अंदर हमने क्या किया है, लिक्विड को फिल किया है। लिक्विड क्या है हमारा, वाटर है। और वो जो वाटर है हमने उसको किस पे रखा है, रूम टेम्परेचर के ऊपर रखा है। उस वाटर का टेम्परेचर हम नोट करेंगे with the help of this thermometer T naught. उसके बाद हमने इस जो हमारे पास सेटअप है डबल वॉल्ड वेसल का, उसको हमने कवर किया है with the help of lid L. ये क्या है हमारे पास, इंसुलेटिंग लिड है। इंसुलेटिंग का मतलब क्या होता है कि हीट का ट्रांसफर नहीं हो सकता, मतलब हीट बाहर से अंदर नहीं आ सकती, अंदर से बाहर नहीं जा सकती। देन हमने क्या किया, यहाँ पे एक सस्पेंड किया, यहाँ पे एक कैलोरीमीटर को सस्पेंड किया है with the walls of this vessel. इस डबल वॉल्ड वेसल की वॉल्स के साथ हमने क्या किया है, कैलोरीमीटर को सस्पेंड किया है। ये जो कैलोरीमीटर है हमारा, ये है कॉपर का कैलोरीमीटर। देन हमने क्या किया, इस कॉपर के कैलोरीमीटर के पास हमने एक कोर के साथ इसका जो अपर एंड है, जो इसकी सरफेस है, उसको हमने कवर किया है with the help of this insulating cork. ये इंसुलेटिंग कॉर्क हमारे पास कैसा होना चाहिए, इसके पास दो होल्स होने चाहिए, जिसके एक होल के अंदर तो हम थर्मामीटर डाल सके और दूसरे होल के अंदर हम स्टरर को डाल सके। थर्मामीटर हमने इसके अंदर डाल दिया तो थर्मामीटर क्या करेगा, हमें टेम्परेचर बताएगा। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो कैलोरीमीटर है उसकी टू थर्ड वॉल्यूम का हमें इसके अंदर लिक्विड फिल करना है। लिक्विड होगा हमारे पास वाटर, वाटर होगा हमारे पास हॉट। हॉट वाटर का मतलब क्या है कि हमारे पास जो टेम्परेचर होगा वाटर का वो फोर्टी डिग्री सी से ज्यादा नहीं होना चाहिए, इससे कम, मतलब फोर्टी डिग्री सी हमारे पास इसकी लिमिट है। ये हमारे पास कंडीशन है कि इससे ऊपर हमारे पास जो हॉट वाटर है वो हॉट नहीं होना चाहिए, इससे ज्यादा टेम्परेचर नहीं होना चाहिए। देन हमने क्या करना है, जो हमारे पास ये स्टरर है, स्टरर की हेल्प से हम क्या करेंगे, इसको मिक्सअप करेंगे, इसको स्टर करेंगे, ताकि हमारे पास जो हॉट वाटर है वो हमने क्या करना है, जैसे जैसे हम उसको स्टर करेंगे हमने क्या करना है कि आ, कुछ कुछ टाइम इंटरवल के बाद, सपोज करो कि हमने दो मिनट का टाइम इंटरवल रख लिया और उस दो मिनट के टाइम इंटरवल के बाद हमने क्या करते रहना है, टेम्परेचर को नोट डाउन करते रहना है। उसके बाद स्टॉप वॉच को हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है, स्टॉप वॉच भी हमारी स्टार्ट रहेगी और हमने टेम्परेचर को भी नोट डाउन करना है। उसके बाद हमने क्या चेक करना है, टेम्परेचर डिफरेंस चेक करना है। टेम्परेचर डिफरेंस किसका चेक करेंगे, इस वाले टेम्परेचर का, इस टेम्परेचर स्केल का और इस वाले टेम्परेचर स्केल का। यहाँ से टी माइनस टी नोट हमें मिलेगा विद टाइमिंग टी। टी हमारे पास कितना इंटरवल रखा है हमने, दो मिनट का टाइम इंटरवल रखा है। तो हम क्या करेंगे, ग्राफ प्लॉट करेंगे। जब हम ग्राफ प्लॉट करते हैं उनके बीच में हमें क्या मिलती है, एक स्ट्रेट लाइन मिलती है और इस स्ट्रेट लाइन का जो स्लोप होगा वो होगा नेगेटिव स्लोप। तो यहाँ से हमारे पास जो Newton's law of cooling था वो वेरीफाई हो जाता है। I hope आपको ये समझ में आया होगा टॉपिक, ज़्यादा कुछ टफ नहीं है, ईजी ही है अगर आप अच्छी तरह से समझते हैं तो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thanks for watching.